नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का pms Study YouTube channel के पहला वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे सामान्य ज्ञान व सामान्य विज्ञान के फ्रेंड्स एकदम बेसिक से क्वेश्चंस, जो कि फ्रेंड्स एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है और सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स एग्जाम में पूछे जाने के काफ़ी चांसेस हैं और सभी क्वेश्चन बेसिक लेवल के हैं फ्रेंड्स। तो बेसिक लेवल से कहने का मतलब है कि फ्रेंड्स जीरो लेवल से है और सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखें, बारीकी से देखें और सभी क्वेश्चन को आप लोग याद करें। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और क्वेश्चन को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है friends, Vasco da Gama Bharat कब आया था? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। ये आप लोग को याद रखना है, फोर्टीन नाइन्टी एट में friends Vasco da Gama Bharat आया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सिलेक्टिवली और बेसिक क्वेश्चन है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फ्रेंड्स, रोलेट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। जी हाँ फ्रेंड्स, नाइनटीन नाइनटीन में रोलेट एक्ट पारित किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ था? तो फ्रेंड्स सही आंसर होगा बोध गया। जी हाँ फ्रेंड्स, गौतम बुद्ध को ज्ञान बोध गया में प्राप्त हुआ था। ये आप लोग को याद रखना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। ये आप लोग को याद रखना है, रविंद्रनाथ टैगोर को उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, यानी कि नाइनटीन थर्टीन में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटेनिक किस देश का था? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स ग्रेट ब्रिटेन का। जी हाँ फ्रेंड्स, जो फेमस जहाज था, पानी का जहाज यानी कि शिप फ्रेंड्स, जिसका टाइटेनिक नाम था, वो ग्रेट ब्रिटेन का जहाज था। ये आप लोग को याद रखना है, प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटेनिक ब्रिटेन देश का था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये भी फ्रेंड्स क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टिवली है और एग्जाम ओरिएंटेड है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स पाँच जून को। जी हाँ फ्रेंड्स, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है और ये आप लोग को याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? तो फ्रेंड्स सही आंसर होगा बंकिम चंद्र चटर्जी ने। जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा राष्ट्रीय गीत है यानी कि वंदे मातरम, तो फ्रेंड्स वो बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। ये आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रगान किसने लिखा था? तो फ्रेंड्स सही आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। जी हाँ फ्रेंड्स, रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रगान को लिखा था। और फ्रेंड्स हमारा राष्ट्रगान क्या है? तो वो है जनगण मन। जी हाँ फ्रेंड्स, ये भी आप लोग को याद रखना है। और इसी में फ्रेंड्स हम लोग क्वेश्चन क्या देखे हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर को ही 1913 ईस्वी में फ्रेंड्स फर्स्ट टाइम में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये भी आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स चीन में। जी हाँ फ्रेंड्स, कागज का जो आविष्कार है वो चाइना में हुआ था, ये आप लोग को याद रखना है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ है? तो फ्रेंड्स बांग्लादेश के साथ में है। ये आप लोग को याद रखना है फ्रेंड्स, हमारे देश की जो लंबी सीमा है वो सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के साथ में लगती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स पाकिस्तान में। जी हाँ फ्रेंड्स, खैबर दर्रा जो है वो पाकिस्तान में स्थित है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, दर्रा से रिलेटेड है, तो ये भी आप लोग को याद रखना है, खैबर दर्रा पाकिस्तान में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पुष्कर झील कहाँ स्थित है? तो सही आंसर होगा राजस्थान में। जी हाँ फ्रेंड्स, पुष्कर झील राजस्थान में स्थित है, ये आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वर्ष 1919 ईस्वी में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स अमृतसर में। अब देखिए इसमें दो क्वेश्चन हम लोग याद रखेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन हम लोग याद रखेंगे कि जालियांवाला बाग सन 1919 ईस्वी में हुआ था, जालियांवाला बाग हत्याकांड, और ये फ्रेंड्स पंजाब के अमृतसर शहर में हुआ था, ये आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? तो फ्रेंड्स देखिए ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप लोग को याद रखना है। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था, ये आप लोग को याद रखना है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और सिलेक्टिवली हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, पंजाब के भूतपूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर माइकल ओडायर की हत्या किसने की थी? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स ऊधम सिंह ने। देखिए अब इसमें दो क्वेश्चन बन जा रहा है फ्रेंड्स। पहला क्वेश्चन ये बन जा रहा है कि जो माइकल, माइकल ओडायर था फ्रेंड्स, ये पंजाब के भूतपूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर भी था, और फ्रेंड्स इसकी हत्या किसने की थी? तो वो ऊधम सिंह ने की थी, ये आप लोग को याद रखना है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स गोपाल कृष्ण गोखले, ये आप लोग को याद रखना है। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक कौन थे? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा राम प्रसाद बिस्मिल, ये आप लोग को याद रखना है फ्रेंड्स। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कायदे आजम किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स मोहम्मद अली जिन्ना को। जी हाँ फ्रेंड्स, जो कायदे आजम की उपाधि है या उपनाम है फ्रेंड्स वो मोहम्मद अली जिन्ना को कहा जाता है। ये आप लोग को याद रखना है, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स फ्रेंड्स सोशलिस्ट पार्टी। जी हाँ फ्रेंड्स, जयप्रकाश नारायण सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे, ये आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, इंकलाब का नारा किसने दिया? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स मोहम्मद इकबाल ने। ये आप लोग को याद रखना है, इंकलाब का नारा मोहम्मद इकबाल ने दिया था। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने total top twenty most important question friends हम लोगों ने इस वीडियो में किया और सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स सिलेक्टिवली हैं और एग्जाम में पूछे जाने के फ्रेंड्स काफ़ी चांसेस हैं। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आया होगा, सभी क्वेश्चन को आप लोगों ने अच्छे से अध्ययन किया होगा। तो कैसी लगी वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा इसी तरह का friends most important topic video देखने के लिए। तो मिलते हैं इसी तरह का और मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए फ्रेंड्स आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।